नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। यदि स्टडी फॉर civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्टडी फॉर civil services में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम देख रहे हैं Bihar special top 50 art and culture के क्वेश्चंस, जो कि bpsc की प्रारंभिक परीक्षा तथा अन्य परीक्षाओं जैसे कि बीएसएससी, दरोगा और अन्य वनडे एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, उपयोगी हैं। तो आप सब लोग इसका लाभ उठाएँ, इसमें पार्टिसिपेट करें और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि आपकी इम्प्रूवमेंट को हम चेक कर सकें और आपकी सर्कुलेशन को हम देख सकें। स्टडी फॉर civil services बहुत सारे कोर्सेज चला रहा है जैसे यूपीएससी, bpsc, यूपीपीसीएस, ईपीएफओ के लिए, और उन कोर्सेज को बारे में अधिक जानकारी के लिए आप हमें इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं, दिए गए हमारे सोशल मीडिया साइट्स पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का मुख्य वीडियो। पहला प्रश्न है कि चंद्रगुप्त मौर्य का जो महल है वह ईरान के अखमेनिद महलों से प्रेरित था। यह मुख्यतः लकड़ियों से बना हुआ था और मेगास्थनीज ने इसे मानव जाति की सबसे बड़ी रचना बताया था। तो ये तीनों ही कथन सही हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा more than one. All of these तीनों सही हैं तो मोर देन वन। अशोका का जो महल है, अशोक के जो कुम्हार में जो महल है वो मुख्यतः तीन मंजिलों वाला एक लकड़ी का स्ट्रक्चर था और इसे मुख्यतः इस तरह से डिज़ाइन किया गया था कि इसके बीच में एक सेंट्रल पिलर हो और वो सारा का सारा भार उसी के इर्द गिर्द केंद्रित हो और एक सेंट्रल पिलर यानी कि एक ऊंचे केंद्रीय स्तंभ के समर्थन से इसकी संरचना की गई थी। और कुम्हरार में अस्सी स्तंभों की एक विशाल सभा भवन के अवशेष मिले हैं जो कहीं ना कहीं इसकी भव्यता और बृहदता को दर्शाते हैं। तो ये तीनों ही कथन सही है, इसका उत्तर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज. इनमें से सही कथनों पर हमें विचार करना है, सही कथनों को चुनना है। तो मौर्य काल के समय में जो स्तंभ थे वो लाल चूना पत्थर से बनते थे, रेड लाइमस्टोन्स। मुख्यतः ये एक मोनोलिथिक यानी कि एक ही शिला को तलाश कर बनाए जाते थे जिसके शीर्ष पर एक कैपिटल बनता था, जिसे, जिसमें कभी-कभी पशुओं के आकृति या फिर इंग्लिश के आकार का एक बेल, मंदिर घंटी समान का बेल या लोटस, कमल, इस तरह की चीज़ों का उपयोग किया जाता था। और ये जो बेल शेप का जो कैपिटल है, खंभों पे जो बेल आकार का जो शीर्ष होता था वो ग्रीक, जो ग्रीक सभ्यता है, यूनानी स्तंभों से कहीं ना कहीं प्रेरित था। तो आप जानते हैं कि ये जो पिलर्स थे वो लाइमस्टोन से नहीं बनते थे, वो बनते थे सैंडस्टोन से। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। और ये ग्रीक स्तंभों से नहीं बल्कि ईरानियन स्तंभों से प्रेरित थे, तो केवल दूसरा ही स्टेटमेंट सही है। तो इसका उत्तर हो जाएगा डी, टू ओनली। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि सारनाथ का जो पिलर है उसमें कुल चार पशुओं की आकृति बनाई गई है, जिसमें कि बैल, घोड़ा, हॉर्स, एंटीलोप, मृग और सिंह की छवियां हैं और सिंह जो है वो बुद्ध को दर्शाता है। तो इन चार पशुओं की छवि में एंटीलोप मृग नहीं है, इसके बदले में हाथी है, एलिफेंट। तो ये दूसरा कथन गलत हो गया, तो इसका उत्तर हो जाएगा ए, एक और तीन ओनली। स्तूपों के बारे में इन कथनों पर विचार करके हमें सही कथनों को चुनना है। तो स्तूप जो है वो वैदिक काल से ही प्रचलित टीले थे। जैसे कि आप देखेंगे कि भी रूरल एरियाज़ में या ग्रामीण क्षेत्रों में जो अभी भी जो ग्राम देवता या कुल देवता की पूजा वो पिंड के रूप में जिनकी पूजा होती है, पिंड कहीं कहीं ना कहीं एक बड़ा वर्जन जो है वो स्तूप है। तो ये वैदिक काल से ही प्रचलित थे। और सांची का स्तूप बुद्ध के मृत्यु के पश्चात अजातशत्रु ने बनवाया था और ये भारत का सबसे प्राचीनतम स्तूप है। तो ये प्राचीनतम स्तूप नहीं है और इसे अजातशत्रु ने भी नहीं बनवाया था, इसे बनाया गया था अशोक द्वारा। और ये सबसे प्राचीन स्तूप स्तूप भारत में कौन सा है? पिपराहवा, जो कि उत्तर प्रदेश में है। तो इसका उत्तर केवल हो जाएगा ओनली वन डी। इनमें से सही जोड़ों को चुनना है जो कि मौर्य काल के स्तंभों में बौद्धिक चीज़ों को दर्शाते थे। तो जो बुल बैल की आकृति है वो महात्मा बुद्ध के राशि टॉरस, जिसे हम कहते हैं महात्मा बुद्ध की राशि टॉरस को दिखाता था, जो कि उनका राशि साइन है, जिसको हम कहते हैं राशि चिन्ह, वृषभ चिन्ह। और हॉर्स जो कि घोड़ा है वो कंथक को रिप्रेजेंट करता है। कंथक उनके घोड़े का नाम था जिस पर बैठकर उन्होंने अपने घर का परित्याग किया था। और हाथी वो एक सफ़ेद हाथी की परिकल्पना है जो उनकी माताजी माया ने स्वप्न में किया था जब उन्होंने गर्भ धारण किया था। तो तीनों ही कथन सही है। और चौथा जो पशुकृति है सिंह, वो तो सीधा सीधा बुद्ध को ही दर्शाता है। तो चारों चार आपको याद रखने हैं। इसका उत्तर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज. इनमें से सही राजाओं के कार्यकाल के समय बने गई गुफाओं का आपको सुमेलन करना है। तो रामपुरवा की गुफा, बिंदुसार, बाराबार अशोक और नागार्जुना बृहद्रथ। तो आपको पता है कि नागार्जुना की गुफा जो है वो अशोक के पौत्र दशरथ ने बनवाई थी और रामपुरवा में कोई गुफा नहीं है, रामपुरवा में स्तंभ है, तो केवल दूसरा ही ऑप्शन है, लेकिन वो अवेलेबल नहीं है। तो इसका उत्तर हो जाएगा नन ऑफ these, E option में करके आएंगे।
पाल काल, बिहार में पाल काल के विषय में सही कथनों को हमें चुनना है तो उनमें धीमन और बिथपाल बहुत ही प्रमुख उनके कलाकार थे, बिल्कुल थे। और उनमें जो स्टोन आर्किटेक्चर, पत्थर की मूर्तियाँ जो है मुख्य रूप से काले बेसाल्टिक पत्थरों पर उकेरी जाती थी और उन्होंने कांस्य की मूर्ति बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया है, योगदान किया है। तो ये सारे के सारे कथन सही हैं, इसका उत्तर हो जाएगा ऑल ऑफ these. पाल काल के समय में बिहार के संबंध में और भी बातों को हमें चुनना है, सही कथनों को चुनना है। तो ये मुख्यतः वैष्णव कल्चर यानी कि वैष्णव संस्कृति और दर्शन पर केंद्रित थी, जो कि बिल्कुल नहीं थी। ये बुद्धिस्ट बौद्ध परंपराओं पर आधारित थी, बौद्ध धर्म का संरक्षण था। पाल वंश जो था वो बौद्ध धर्म का अनुयायी था और इसीलिए पहला कथन सही हो जाएगा। दूसरा कथन सही है कि फ्रंटल पोर्शन की वो शरीर के सामने वाले हिस्सों पर ध्यान दिया जाता था और मूर्तियाँ थी काफ़ी मनमोहक और खूबसूरत होती थी। तो दूसरा और तीसरा, दो और तीन ऑप्शन हो जाएगा option B, two and three only. सिरे परडू जो कांस्य की मूर्ति यानी कि ब्रॉन्ज मेडल बनाने की टेक्निक है, जिसके लिए पाल कला में काफ़ी प्रचलित था, तो बिहार का ऐसा कौन सा स्थान है जो इसके लिए काफ़ी प्रचलित था? तो ये है कुकरीहार, जो कि गया में स्थित है। इनमें से सही कथनों पर विचार करना है। रॉक कट टेम्पल यानी कि शैल कर्तित मंदिर भागलपुर के कहलगांव में एक दिलचस्प कहलगांव में रॉक कट टेम्पल है, जो कि पाल कला, बिहार के में पाल कला का एक उत्कृष्ट एग्जाम्पल उदाहरण देता है। इसके शीर्ष पर एक गुंबद आकार छत है और यह कहीं ना कहीं दक्षिण भारतीय संस्कृति की वास्तुकला का भी एक परिकल्पना देता है, एक प्रचित्र देता है। तो ये तीनों ही कथन सही है, इसका उत्तर हो जाएगा ऑल ऑफ दिस. इनमें से सही कैरेक्टरिस्टिक जो बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर है पाल कला के समय, खास करके जो बुद्धिस्ट स्कल्पचर बनते थे, बौद्ध वास्तुकला की क्या विशेषताएं होती थी पाल कला के समय में, तो नक्काशीदार काला स्लैब यानी कि कार्व्ड ब्लैक स्लैब, कमल का आसन और पृष्ठभूमि में सिंह की छवि यानी कि बैकग्राउंड में लॉयन की छवि। तो क्योंकि लॉयन तो बुद्ध को ही रिप्रेजेंट करते थे, तो ये भी सही है, ये भी सही है, तीनों ही कथन सही है, इसका उत्तर हो जाएगा मोर देन वन। सही कथनों पर हमें सही करेक्ट सुमेलन करना है कि सही कृतियाँ जो साहित्य लिखे गए हैं और साहित्यकार के द्वारा, तो विद्यापति जी ने कीर्तिलता, कीर्ति पताका ऐसी अन्य रचनाएं की हैं। ज्योतिश्वर ठाकुर ने पंचसाखियाँ लिखी, ये भी सही है, और वाचस्पति मिश्रा ने चिंतामणि लिखी है। तीनों ही कथन सही है, इसका उत्तर हो जाएगा ऑल ऑफ दिस. बिहार में जो सिक्की का काम है, खास करके जो खिलौने बनाने के लिए जो प्रसिद्ध है सिक्की, वो किस क्षेत्र में अति प्रचलित है? तो ये जो है वो दियारा क्षेत्र में काफ़ी प्रचलित है, क्योंकि गंगा की जो जलोढ़ मिट्टी होती है उसी से खिलौने बनते हैं। तो खिलौने का काम सिक्की वर्क जो है वो दियारा क्षेत्र में काफ़ी प्रचलित है।
इनमें से बिहार में पाल काल के समय की कुछ चीज़ों पर हमें सही कथनों को चुनना है। तो एक भगवान शिव का मंदिर, ईंट से बना हुआ मंदिर, कोच, मुंगेर जिले के कोच में काफ़ी उत्कृष्ट उदाहरण है ईंट द्वारा निर्मित मंदिर का, जो कि पाल कला की एक कृति है। उसकी जो छत है वो घुमावदार शिखर के समान है और इसके साथ साथ खूंटीदार और नौकादार मेहराब, यानी कि जो कॉर्बेल लैंसेट विंडो, जो एक खूंटीदार मेहराब का जो चलन है वो कहीं ना कहीं इसी पाल कला से प्रभावित दिखता है। तो इसका कथन दूसरा और तीसरा सही है, लेकिन कोच जो है वो मुंगेर में ना होकर वो गया में है, इसलिए उसका उत्तर हो जाएगा two and three, option B. इनमें से सही कथनों पर विचार करना है कि मलिक इब्राहिम की जो मकबरा है वो बिहार में स्थित है और ये जो है मुगल कालीन कला का, मुगलकालीन जो वास्तुकला है उसका एक उत्कृष्ट एग्जाम्पल है और कहीं ना कहीं इसे हुमायूं के मकबरे से प्रेरित बताया जाता है। तो मलिक इब्राहिम का जो मकबरा है जो बिहार शरीफ में है, ये सही कथन है, लेकिन ये मुगल आर्किटेक्चर का नहीं, ये टर्किश आर्किटेक्चर का प्रतीक है। अब जबकि मुगल आर्किटेक्चर नहीं है तो ये हुमायूं के मकबरे से प्रेरित भी नहीं होगा, तो इसका उत्तर जाए केवल एक, वन ओनली। ठीक है। तो ये जो है वो तुगलक स्टाइल यानी कि टर्किश स्टाइल से, तुगलक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर से काफ़ी प्रेरित है, जो कि घियासुद्दीन तुगलक के मकबरे से प्रेरित था। इनमें से सही कथनों पर हमें विचार करना है कि मुगल कला का सबसे उत्कृष्ट उदाहरण जो है, मुगल वास्तुकला का सबसे उत्कृष्ट उदाहरण मखदूम शाह दौलत का मकबरा जो कि बिहार में है। यह मनेर में है, पटना के मनेर में स्थित है और इसे इब्राहिम खान ने 1616 में बनाया था। तो ये कथन तीनों ही कथन सही है, इसका उत्तर हो जाएगा मोर देन वन। इनमें से आर्किटेक्चर यानी कि अफगानी वास्तुकला को बिहार में कौन सी जो कृतियाँ हैं वो अच्छे रूप से दर्शाती हैं, इसका उत्कृष्ट उदाहरण है, आदर्श उदाहरण है हसन खां का मकबरा, शेर शाह का मकबरा और इस्लाम शाह का। तीनों ही लोधी वंश के थे और इन तीनों का ही मकबरा जो है वो अफगानी वास्तुकला का परिचायक है। तो तीनों ही उसका उत्तर सही है, ऑल ऑफ दिस. इनमें से जो किस पेंटिंग को बिहार में प्रचलित किस चित्रकला को स्नेक पेंटिंग भी कहा जाता है, तो ये कहा जाता है मंजूषा पेंटिंग को। मधुबनी चित्रकला के बारे में सही कथनों पर विचार करना है तो इसमें जो विषयों का जो चित्रण होता है, जो सब्जेक्ट्स को दिखाते हैं, उसके लिए ज्योमेट्रिकल फिगर यानी कि भौगोलिक आकार का उपयोग किया जाता है और इतना अति सौंदर्यकरण पर ध्यान नहीं दिया जाता। इसमें एक विशेष रूप से बांस के ब्रश का उपयोग किया जाता है और इसी की कलाओं का एक म्यूजियम तोकामाची साउथ कोरिया में स्थित है। तो पहले दो कथन सही हैं, लेकिन तोकामाची साउथ कोरिया में नहीं, ये जापान में है, तो उसका उत्तर हो जाएगा एक और दो ओनली।
मंजूषा पेंटिंग, मंजूषा चित्रकला के बारे में इनमें से सही कथनों पर विचार करना है। ये मुख्यतः जो है वो लेमन वुड्स, सिनाई के पेड़ों के यूज़ करके इसके नेचुरल कलर्स और ब्रश वगैरह बनाए जाते हैं और ये बिहार के तिरहुत क्षेत्र में काफ़ी प्रचलित है और मोस्टली मुख्यतः ये बिहुला विषारी के जो सब्जेक्ट्स हैं, जो लोक देवता, ग्राम देवता है, उन्हीं के विषयों को, उन्हीं की कथाओं का वर्णन करता है। तो पहला और तीसरा कथन सही है, लेकिन ये बिहार के तिरहुत क्षेत्र में नहीं, यह बिहार के अंग क्षेत्र में प्रचलित है, जो भागलपुर और मुंगेर का रीजन है। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक और तीन। इनमें से सही जोड़ियों को चुनना है चित्रकलाओं की और किन क्षेत्रों के लिए किस तरह का उनका प्रकार है। तो थंका ये एक बुद्धिस्ट चित्रकला है, मधुबनी ये एक लोक कला है और पटना कलम जो है कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि मॉडर्न जो है वो कॉमर्शियल आर्ट है, मॉडर्न कॉमर्शियल कला है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑल ऑफ these. सही स्टेटमेंट पर हमें विचार करना है तो मंजूषा पेंटिंग के बारे में, तो इसमें केवल और केवल जो बाएँ भाग का यानी वाम भाग का बाएँ तरफ का ही चित्रण किया जाता है। ये इसकी एक विशेषता है कि केवल चित्रों के जो सब्जेक्ट होते हैं, उनके प्रमुख विषय होते हैं, उनके केवल केवल वाम भाग का ही चित्रण किया जाता है और इसमें केवल तीन ही प्रमुख रंगों का उपयोग किया जाता है, रेड, येलो और ग्रीन। और इसमें जो प्राइमरली इसकी जो उत्कीरी जाती है, जो चित्रों को बनाया जाता है, वो बिहारी पूजा के दौरान बनाया जाता है। तो ये तीनों ही कथन सही है, इसका उत्तर हो जाएगा ऑल ऑफ this. Bihar में जो प्रसिद्ध सांझी कला है, जो पटना के आसपास के रीजन में काफ़ी प्रचलित है, ये मुख्यतः किस क्षेत्र में उत्पन्न हुई थी? तो ये जो है वो ब्रज क्षेत्र, उत्तर प्रदेश के ब्रज क्षेत्र में उत्पन्न हुई थी और बाकी जगह चलकर पटना के आसपास काफ़ी प्रचलित है। कजली स्याही एक टेक्निक है, कजली स्याही जो तकनीक है वो बिहार के किस चित्रकला में उपयोग की जाती है? तो ये उपयोग की जाती है पटना कलम में। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ई, इसका उत्तर है पटना कलम। जो अलग अलग क्षेत्र हैं जहाँ पर प्राचीन पेंटिंग्स, रॉक पेंटिंग्स मिली हैं, मोकवास, पतेसर, झापिया, बड़की, गोड़िया और दुघा, ये बिहार के किस जिले में है? तो ऐसे रॉक पेंटिंग्स जो है वो शैल चित्र किन स्थानों से मिले, बिहार के किस जिले से मिले हैं? तो ये मिले हैं कैमूर जिले से। इनमें से हमें अवसर और गीतों का सुमंग करना है कि किन अवसरों पर कौन से कौन से गीत जो बिहार में लोकगीत है वो किन अवसरों पर गाए गए हैं, उनके सही पेयर्स को मैच करना है। तो सुमंगली ये एक शादी विवाह समारोह में गाया जाने वाला गाना है, ये सही है। सोहर जो है वो जन्म समारोह पर और बारहमासा जो है वो कृषि के समारोह या उत्सव पर गाया जाता है। तो ये तीनों ही कथन सही है, तीनों ही मेल सही है, ऑल ऑफ these.
इनमें से बिहार के किस विभूति ने, किस पर्सनालिटी ने बिहार में नचारी राग में काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया है? तो ये दिया है विद्यापति जी द्वारा। इनमें से कौन से जो गीत हैं वो एक सीजनल सॉन्ग यानी कि एक खास करके ऋतु गीत जिसे बिहार में कहा जाता है कि विशेष ऋतु पर आधारित एक ऋतु गीत है, तो ये है हिंडोल। बिहार में अन्य भी कुछ ऋतु गीत हैं जैसे चैता, कजरी, चतुर्मासा और बरमासा। बिहार के कौन से लोकगीत जो एक इनमें से एक प्रेम कहानी को दर्शाते हैं? तो ये है सलहेस, सलहेस ऑप्शन बी, जहाँ पर मेल सलहेस और दौसा फीमेल यानी कि माली जाति की एक सलहेस है। इसमें ये कहानी है कि सलहेस को कोई किसी गलत कार्य में फंस जाने के बाद वो जेल में रहते हैं और उनको छुड़ाने के लिए किस तरह से ये गली गली घूमकर अपनी व्यथा को व्यक्त करती हैं। काफ़ी इमोशनल सॉन्ग है और उसकी भावना में आकर फिर उनकी बात को मानकर सलहेस को छोड़ दिया जाता है। तो ये एक बैकग्राउंड है उनका। इनमें से सही कथनों पर विचार करना है। चतपड़िया पेंटिंग, जो जदोपटिया जो पेंटिंग है उसके बारे में हमें सही कथनों पर विचार करना है। तो ये भारत की सबसे प्राचीनतम पुराने चित्रकलाओं शैलियों में से एक है, तो बिल्कुल है। और ये संथाल रीजन में, संथाल क्षेत्र में काफ़ी प्रचलित है। और वहाँ के जो लोकल आदिवासी लोग हैं, वहाँ के जो स्थानीय आदिवासी लोग हैं, वो कपड़ों के छोटे-छोटे टुकड़े को जोड़कर और इसको एक बड़ा स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो ये तीनों ही कथन सही है। इनमें से सही जोड़ों को चुनना है। तो बिहार ललित कला एकेडमी, आप जानते हैं कि ये मुजफ्फरपुर में ना होकर ये पटना में है। और बिहार नृत्य कला मंदिर ये पटना में है और इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर जो है वो राजगीर में है। तो इसका उत्तर हो जाएगा दो और तीन। पहला उत्तर क्या है कि बिहार ललित कला एकेडमी जो है वो पटना में है। इनमें से बिहार के कौन से ज़िले जो हैं वो बुद्धिस्ट सर्किट में इंक्लूडेड है, शामिल है? तो गया भी है, नालंदा भी है, वैशाली भी है और भागलपुर भी है, इसके अलावा पूर्वी चंपारण भी है। तो सारे के सारे all of these. Ramayana circuit में एक स्थान है अहिल्या स्थान, जहाँ पर माता अहिल्या को जब श्री राम चरण लगाते हैं तो वो पत्थर से फिर देवी बनकर उनको मुक्ति मिलती है। तो वो स्थान कहाँ है, बिहार के किस जिले में है? तो यह है दरभंगा जिले में। सूफी सर्किट के कुछ स्थानों को उनके सही जगहों से सुमेल करना है। तो मनेर शरीफ पटना बिल्कुल सही है, अमजद शरीफ औरंगाबाद ये भी सही है, और शेरशाह सूरी का जो मकबरा है वो तो रोहतास में है। तीनों ही सही है, ऑल ऑफ these.
छऊ नृत्य के बारे में, जो छऊ डांस होता है उसके बारे में कुछ कथन पे हमें सुनना है सही कथन। सो इसमें एक बहुत ही यूनिक डांस है, बहुत ही अनूठा रूप है जो झारखंड के सरायकेला में जो है इसका उत्पन्न माना जाता है। और यहाँ पर नकाब पोश यानी कि चेहरे पर नकाब रखकर और अलग अलग आकृतियाँ का अलग अलग वेशभूषा को बदल कर लड़ा जाता है। ये मुख्यतः जो है युद्ध, वॉर, वॉरफील्ड बैटल्स को रिप्रेजेंट करते हैं। अलग अलग युद्ध और युद्ध की घटनाओं का डिपिक्शन होता है वहाँ पर। और इसे यूनेस्को द्वारा जो है वो इनटेंजिबल हेरिटेज अमृत विरासत सूची में भी शामिल किया गया है। तो तीनों ही कथन सही है। बिहार के अलग अलग क्षेत्रों से जुड़े हुए अलग अलग राग यानी किन क्षेत्रों में वो राग जो है वो ज़्यादा प्रचलित है उनका आपको सुमेलन करना है। तो लगनी जो राग है वो मिथिलांचल क्षेत्र में है, बिल्कुल सही। चैता जो है वो भोजपुर में है और पूर्वी जो है वो सारण जिले में है। इनमें से हमें सही कथनों पर विचार करना है कि जो मंडार का जो मेला है वो बांका जिले जो बौंसी में लगता है, निर्वाण का मेला लगता है पावापुरी में और सिमरिया का मेला भागलपुर में नहीं, भागलपुर में नहीं लगता, ये बरौनी में लगता है जो कि समस्तीपुर जिले में पड़ता है। तो पहले दो कथन सही, तीसरा गलत, तो उसका उत्तर हो जाएगा एक और दो और। सही जोड़ियों को मिलाना है, चुनना है। तो टिकली वर्क पटना साहिब में होता है, टिकली के कार। कसीद कढ़ाई मुंगेर, तो कसीद कढ़ाई मुंगेर में नहीं पटना में ही प्रचलित है। और लाकर यानी कि लाह, जो लाहटी का जो काम है जिसकी चूड़ियाँ बनती हैं काफ़ी फेमस है, वो लखीसराय में होता है। तो एक और तीन, और लखी जो लाठी काम है वो लखीसराय, मुजफ्फरपुर, लहरिया सराय इन जगहों पर होता है। और कसीदकारी जो है वो पटना में है। सही कथनों को हमें चुनना है। तो बिहार का पहला उर्दू न्यूज़पेपर समाचार पत्र अखबार नूरुल अनवर था। इसे पटना से प्रकाशित किया जाता था और इसके पहले प्रकाशक थे मोहम्मद हाशिम। तो इसे पटना से नहीं बल्कि आरा से प्रकाशित किया जाता था। तो ये एक स्टेटमेंट गलत हो गया, उसका उत्तर है एक और तीन। इनमें से सही जो कृता है लेखक और उनकी कृतियों को मैच करना है। तो बुद्ध चरित वात्सायन, हितोपदेश नारायण पंडित और लीलावती भास्कर द्वितीय। तो आपको पता है कि बुद्ध चरित जो है वो अश्वघोष ने लिखी है, तो ये तो गलत हो गया, तो दो और तीन ओनली। खान बहादुर खुदा बख्श ने पटना में अठारह सौ इक्यानवे में खुदा बख्श लाइब्रेरी, खुदा बख्श पुस्तकालय की स्थापना की थी और इसे अब भारतीय संविधान, भारतीय पार्लियामेंट ने इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस यानी राष्ट्रीय महत्व का संस्थान घोषित किया है, उपाधि दी गई है। और बिहार के गवर्नर साहब जो हैं वो इस संस्था को देखभाल करने की कमेटी होती है उसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं, यानी कि पदेन अध्यक्ष होते हैं। तो तीनों ही कथन सही है।
इनमें से सही कथनों पर विचार करना है। भिखारी ठाकुर, जो कि बिहार के कला के क्षेत्र में, खास करके विदेशिया नाम की कला के क्षेत्र में काफ़ी प्रचलित है, उनका जन्म अट्ठारह में भोजपुर जिले में हुआ था, बिहार में, और इसीलिए वो भोजपुरी भाषा में काफ़ी ज़्यादा उनका योगदान माना जाता है। और विदेशिया एक तरह का बहुत ही फेमस पीस ऑफ ड्रामा है जो अलग अलग नुक्कड़ नाटकों में काफ़ी प्रचलित विषय है। तो भिखारी ठाकुर जो है वो बिहार में जन्म तो हुआ था, लेकिन भोजपुर में नहीं हुआ था, इनका जन्म हुआ था सारण जिले में। तो पहला कथन गलत हो गया और उसका उत्तर है केवल दो और तीन। उर्दू अखबारों के छपने की जगह ने प्रेषक क्षेत्रों का सही सुमेलन करना है। तो साद ए आलम पटना, इनकलाब ए जदीद बिहार शरीफ और नूरुल अनवर आरा। तो नूरुल अनवर तो हम पहले देख चुके हैं, ये आरा ही है। साद ए आलम पटना है और इनकलाब ए जदीद भी पटना ही है। तो ये दूसरा कथन गलत हो गया, तो इसका उत्तर हो जाएगा एक और तीन। सौराठ का मेला मधुबनी, हरदी का मेला मुजफ्फरपुर और सहोदरा का मेला नरकटियागंज यानी कि पश्चिमी चंपारण। इनमें से हमें सही कथनों को जोड़ना है, सही जोड़े को चुनना है, तो तीनों ही सही है। इनमें से किस महानुभाव का, किन पर्सनालिटी उसका जन्म जो है वो बिहार में नहीं हुआ है? राम दुलारी सिन्हा, बलिराम भगत, फणीश्वरनाथ रेणु, शिव पूजन सहाय। तो इन सभी का जन्म बिहार में हुआ है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? नन ऑफ दिस, यानी इनमें से कोई नहीं, यानी कि इन सब का जन्म बिहार में हुआ है। सही कथन के बारे में चुनना है फणीश्वर नाथ रेणु के बारे में, तो उनका जन्म बिहार के अररिया जिले में हुआ था। मैला आंचल उनके द्वारा लिखी गई सबसे उत्कृष्ट रचना है, जिसकी तुलना जो है वो गोदान से की जाती है और भारतीय साहित्य में गोदान के बाद सबसे प्रमुख और सबसे प्रचलित कोई चीज़ अगर किसी कृति को माना जाता है तो वो मैला आंचल है। तो ये तीनों ही तीनों कथन सही है। उनके द्वारा कुछ और भी लिखी गई इंपॉर्टेंट कृतियाँ हैं, जैसे जुलूस, पलटू बाबू रोड, परती, कितने चेहरे इत्यादि। इनमें से आर्कियोलॉजिकल साइट यानी पुरातत्विक स्थलों का सही सुमेलन करना है तो मसाही जो टीला है, मसाही माउंट, वो कैमूर में, विष्णुपद मंदिर नालंदा और दुराखी देवी मंदिर पटना। तो विष्णुपद मंदिर आपको पता है कि ये गया में है, तो इसका उत्तर हो जाएगा केवल एक और तीन। बिहार में ऐसा कौन सा स्थान है मुंडेश्वरी देवी मंदिर जहाँ पर ब्लडलेस बलि यानी कि रक्तहीन बलि की प्रावधान है, बहुत ही बहुत ही प्रसिद्ध है, वो किस जिले में है? तो वो जो है इनमें से किसी भी जिले में नहीं है, वह है कैमूर जिले में, भभुआ में।
इनमें से कौन से नृत्य बिहार के जो है, कौन से ऐसे नृत्य हैं जो कि डुएट में यानी कि मेल और फीमेल मिलकर, महिला और पुरुष युगल मिलकर साथ में नृत्य करते हैं? जाट जाटिन, कड़िया झूमर और पनवरिया। तो इन तीनों ही नृत्यों में महिला ही पुरुष का वेश लेकर फिर युगल बनकर नाचती हैं। महिला और पुरुष एक साथ मिलकर इसमें नहीं नाचते, तो इसका उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। लेकिन बिहार में वो डांस है, इनका नाम है कर्मा नृत्य। कर्मा नृत्य में महिला और पुरुष जोड़ बनाकर एक युगल में नृत्य करते हैं। तो ये था बिहार के आर्ट एंड कल्चर के टॉप 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इस सीरीज़ में और भी क्वेश्चंस आते रहेंगे, आप इस पर जुड़े रहें और अपना स्कोर ज़रूर लिख के दें। धन्यवाद।